Hello friends, welcome to Sonam fashion. Blouse का डिज़ाइन बनाएंगे। blouse के बैक पार्ट की लंबाई ली है चौदह inch. Shoulder and arm hole दोनों रखे हैं मैंने यहाँ पर साढ़े पाँच इंच। सीना दस इंच एंड कमर के लिए साढ़े नौ इंच लिया है। blouse का साइज आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। गले की मार्किंग करेंगे। गले की चौड़ाई रखी है मैंने ढाई इंच। गले की लंबाई के लिए दस इंच पर निशान लगाया है। नीचे की तरफ से गले की चौड़ाई रखेंगे तीन इंच। इसे देखिए एक बॉक्स बना लेना है। अब हमें नीचे की तरफ से एक निशान लगाना है साढ़े तीन इंच पर और इसे हमें कुछ इस तरीके से तिरछा शेप देना है। अब इसी निशान से हमें ऊपर की तरफ हल्की सी गोलाई देते हुए इसे मार्क करना है गले को। तो यहाँ पर हमने ये कुछ इस तरीके से स्वीट हार्ट गले की मार्किंग कर ली है। अब इसी मार्किंग के ऊपर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। गले की कटिंग हो चुकी है। इसके बाद सबसे पहले हम मेन फैब्रिक रखेंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर हमें अस्तर को रखना है और इसे सिक्योर करने के लिए हम पिन से पिन अप कर लेंगे। अब हमें गला रेडी करने के लिए गले में सिलाई लगाने हैं। तो सिलाई हम यहाँ पर एक पर या हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए लगाएंगे। ये देखिए जिस शेप में हमें गले, हमने गले की कटिंग की है उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई लगाते आना है। गले में सिलाई लगाने के बाद अंदर का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट करके निकाल देंगे और इसमें हम छोटे-छोटे से कट लगाएंगे। कट हमें कॉर्नर में यहाँ से लगा लेना है, बाकी सभी जगह भी हमें कट लगा लेने हैं छोटे-छोटे से। इसके बाद देखिए हमें अस्तर को अंदर की तरफ पलटना है, अच्छे से खींचना है और अस्तर के ऊपर सिलाई लगानी है। सिलाई हम बिल्कुल किनारे लगाएंगे अस्तर के ऊपर। ये देखिए कुछ इस तरीके से सिलाई लगाते आनी है हमें। अब हमें अस्तर को अंदर की तरफ पलट देना है इस तरीके से और इसके ऊपर फिनिशिंग की सिलाई लगानी है। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें अस्तर को पलट देना है पूरा अंदर की तरफ और इसके ऊपर गले में फिनिशिंग की सिलाई लगाते आना है। गला बन के कंप्लीट है। इसे उल्टा करके रखेंगे और कमर के साइड से सिलाई लगाते हुए हम इसकी ऑलराउंडर स्टिचिंग कर लेंगे ताकि अस्तर एंड मेन फैब्रिक हमारा अच्छे से आपस में सिल जाए। तो यहाँ पर मैंने अस्तर एंड मेन फैब्रिक को आपस में अच्छे से सिल लिया है। इसके बाद हम इसे सीधा करके रखेंगे और इसमें कमर पट्टी लगाएंगे। कमर पट्टी लगाने के लिए मैंने यहाँ पर ये दो इंच चौड़ी अस्तर की पट्टी ली है। पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे और इसमें एक साइड से सिलाई लगाएंगे।
एक सिलाई लगाने के बाद पट्टी को पलटेंगे और दूसरी सिलाई हम पट्टी के ऊपर लगाएंगे। अब हमें पट्टी को अंदर की तरफ पलटते हुए इसके ऊपर एक सिलाई और लगा लेनी है। तो यहाँ पर हमारी कमर पट्टी भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसमें बैक टक्स के लिए निशान लगाएंगे, जो कि हमें बीचों बीच सेंटर से साढ़े चार इंच पर लगाने हैं दोनों तरफ। बैक टक्स की लंबाई हमें चार से साढ़े चार इंच तक रखनी है। अब इन्हीं दोनों निशानों से देखिए हमें इस तरीके से पलटना है और दोनों बैक टक्स की सिलाई लगा लेनी है। एक बैक टक्स कंप्लीट है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे बैक टक्स की सिलाई भी लगा लेनी है। इसे साइड में करेंगे। डिजाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये दो इंच चौड़ी blouse के कपड़े की पट्टी कट करके ली है। पट्टी को दोनों तरफ से पलटते हुए इसे एक बार और पलटेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर इस पट्टी में हमने एक सिलाई लगा ली है। इसके बाद देखिए हमें पट्टी के दूसरे तरफ भी एक सिलाई लगा लेनी है, ताकि ये पट्टी भी हमारी एकदम फिनिशिंग के साथ रेडी हो जाए। अब इस पट्टी में देखिए हमें चार बराबर पीस कट कर लेने हैं इस तरीके से। इन्हें साइड में कर देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये गोलाई में कटा हुआ अस्तर एंड मेन फैब्रिक लिया है। सबसे पहले मेन फैब्रिक रखेंगे, उसके ऊपर अस्तर रखेंगे और इसे देखिए अच्छे से कवर करते हुए हमें इसमें एक सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद हमें अस्तर के बीचों बीच एक छोटा सा कट लगाना है। कट हम छोटा सा ही लगाएंगे और इसी कट से देखिए हम इसे पलट कर सीधा कर लेंगे। इसे फिंगर की हेल्प से सीधा कर लेना है पलट कर और देखिए इसे अच्छे से सेट कर लेना है ताकि इसमें कोई भी सिलवट वगैरह ना रहे। देखिए इस तरीके से सीधा कर लेंगे। अब इसे डेकोरेट करने के लिए मैंने ली है यहाँ पर एक गोल्डन कलर की लेस। लेस को हम इसे किनारे की तरफ अच्छे से अटैच कर लेंगे। ये देखिए हमने इसके ऊपर लेस को अच्छे से अटैच कर लिया है। इसके बाद हम सुई धागा लेंगे और सुई धागा से हम इसके बीचों बीच सेंटर में छोटी छोटी सी सिलाई लगाएंगे।
सिलाई लगाने के बाद देखिए हमें इसके ऊपर दो से तीन सिलाई और लगा देनी है अच्छे से, ताकि हमारा अच्छे से पक्के पक्का हो जाए। सिलाई ना निकले इसकी। ये छोटा सा बो बन के कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक डोरी ली हुई है और चौकोर शेप में कटा हुआ कपड़ा लिया है। कपड़े को डोरी के ऊपर हमें ट्रायंगल्स बनाते हुए अच्छे से सिल देना है और इसे पलटकर सीधा कर लेना है। ये हमारा लटकन बन के रेडी हो चुका है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरी साइड भी डोरी में लटकन लगा लेना है। अब इस डोरी के ऊपर हम देखिए बो के ऊपर डोरी को तीन से चार बार लपेटेंगे और इसमें टाइट नोट लगा देंगे। अब हमें blouse को लेना है और blouse में ये जो हमने पट्टियाँ कंप्लीट की थी, हमें इस तरीके से पट्टियों को रखना है। सेम इसी तरीके से दूसरी साइड से भी पट्टियों को रखेंगे। इन्हें पिन लगाकर अच्छे से सिक्योर कर देंगे। और अब हम इन पट्टियों के ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे। पिन को निकाल देंगे। अब इसे डेकोरेट करने के लिए हम यहाँ पर ये गोल्डन कलर की लेस लगाएंगे, जो लेस मैंने बो पे लगाई थी। तो लेस को देखिए हमें गले के किनारे किनारे अच्छे से फिनिशिंग के साथ अटैच करना है। जहाँ भी हमारे कॉर्नर आएंगे वहाँ पर हमें हल, लेस को हल्का सा पलट देना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें लेस को अच्छे से अटैच कर लेना है गले में। मैंने यहाँ वीडियो में दिखाने के लिए लेस के ऊपर सिर्फ एक सिलाई लगाई है, आपको एक सिलाई और लगा लेनी है। इसके बाद देखिए हमें नीचे की तरफ इस बो को रखना है और इसे सुई धागा से हम अच्छे से अटैच कर देंगे। वो अटैच हो चुका है। अब ये जो हमने पट्टियाँ लगाई हैं, पट्टी पर जहाँ हमारा जॉइंट हुआ है, एक पट्टी दूसरी पट्टी के ऊपर सेट हुई है, वहाँ पर हमें मोती लगा देने हैं गोल्डन कलर के। सेम इसी तरीके से देखिए हमें चार मोती को टक कर देना है इनके ऊपर। मैंने यहाँ पर ये मोती को टक कर दिए हैं। blouse का फाइनल लुक कुछ इस तरीके से आया है। वीडियो पसंद आए या थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक तथा चैनल को Subscribe करें। धन्यवाद।